नमस्कार। आज हम बात करेंगे दिल के दौरे, यानी कि Heart Attack, और दूसरी ऐसी ही मिलती जुलती स्थिति Cardiac Arrest, यानी कि हृदय का गंभीर दौरा। दोनों में बहुत ज़्यादा अंतर है। हृदय का दौरा, यानी कि Heart Attack, हृदय की धमनियों में ब्लॉकेज के कारण आता है, और Cardiac Arrest जो आता है वो इलेक्ट्रिकल फेलियर होता है। ब्रेन से हार्ट के बीच में जो नोड्स होती हैं, इन्हें सिनोएट्रियल नोड्स कहते हैं। ये नोड्स में करंट आना यानी कि इलेक्ट्रिकल सप्लाई का फेलियर हो जाता है, जिस कारण से हार्ट अचानक चलता चलता बंद हो जाता है। लेकिन हृदय के दौरे में छाती में तेज़ दर्द होता है, पसीने आते हैं, घबराहट होती है, बेचैनी होती है और उसे सांस लेने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। लेकिन Cardiac Arrest के अंदर उसे कोई इस तरह की परेशानी नहीं होती। वो अचानक खड़ा खड़ा या काम करता हुआ या बैठा बैठा अचानक कोलैप्स हो जाता है, गिर जाता है। और जब हम उसके पास जाते हैं तो उसके शरीर के अंदर कोई रिस्पॉन्स नहीं दिखाई देता हमें। साथ में उसके अंदर दिल की धड़कनें और सांसें दोनों नहीं मिलती हैं। तो हमारे पास एक ही ऑप्शन बचता है कि हम उसे तुरंत सीपीआर दें, और अगर एईडी मशीन यानी कि ऑटोमेटेड एक्सटर्नल डिफिब्रिलेटर अगर हमें कहीं से मिल जाती है तो अगर हम सर्टिफाइड हैं तो उसका उपयोग भी कर सकते हैं। लेकिन हृदय के दौरे यानी कि Heart Attack के अंदर जैसे ही आपको इन चिन्ह और लक्षणों का पता लगे, आप फ़ौरन उस व्यक्ति को ले जाने का इंतजाम करें, यानी कि एम्बुलेंस को कॉल करें या फिर अपने प्राइवेट व्हीकल में उसको घुटने मोड़कर बिठा दें, और संभव हो तो उसको कोई भी इकोस्प्रिन, डिस्प्रिन या ऐसी कोई टैबलेट उसे अवश्य दे दें और उसे दिलासा देते हुए, सांत्वना देते हुए जितना जल्दी संभव हो उसे अस्पताल ले जाएं। तो हृदय के दौरे और Cardiac Arrest में बहुत ज़्यादा अंतर होता है। हृदय का दौरा ब्लॉकेज से आता है और Cardiac Arrest इलेक्ट्रिकल फेलियर से आता है। धन्यवाद।